नमस्कार, मैं Abhishek Raj, CEO founder Easyway global. चलिए आज हम बात करेंगे डीजीटी के नोटिस के बारे में। एग्जाम को लेकर डीजीटी का बेहद ही इंपॉर्टेंट नोटिस जारी किया गया है। ये नोटिस सबको जानना बेहद जरूरी है। आप वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिएगा जिससे ITI करने वाले बच्चों को बेनिफिट मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं डीजीटी के नोटिस के बारे में। सबसे पहली बात, डीजीटी ने जो लिखा है इसमें स्पष्ट किया है कि कोरोना जब आया था भारत में, जब लॉकडाउन स्टार्ट हुआ था, उससे पहले लगभग सभी ITI कॉलेज में 60 से 70% कोर्स था उसको कंप्लीट कर दिया गया है। मतलब 60 से 70% कोर्स को बच्चों को पढ़ा दिया गया है, केवल 30 से 40% जो कोर्स थे वो बचे हुए हैं। और इसको लेकर डीजीटी ने ये बताया है कि 31 मई तक 31 मई तक ये जो 30 से 40% जो कोर्स बचे हुए थे उसको कवर कर देना है ऑनलाइन के माध्यम से, या आप भारत स्किल हो जो डीजीटी का अपना एक वेबसाइट है जहां पे आप ऑनलाइन क्लासेस कर सकते हैं जिसका नाम है भारत स्किल, या यूट्यूब के माध्यम से, जूम के माध्यम से, व्हाट्सएप के माध्यम से, ईमेल के माध्यम से, या और भी सोशल साइट के माध्यम से अगर आप स्टडी करना चाहते हैं तो सारे कॉलेजों को इंस्ट्रक्शन दिया गया है कि आप 31 मई तक सारे थ्योरेटिकल क्लास को कंप्लीट कर देना है, क्योंकि एग्जाम का शेड्यूल डीजीटी की तरफ से जारी कर दिया गया है। इसके बाद डीजीटी ने जिक्र किया है असाइनमेंट के बारे में, इंटरनल मार्क्स के बारे में, प्रोजेक्ट के बारे में या कैंपस ड्राइव के बारे में, जो इंटरनल प्रोसेस होते हैं उन सारे के बारे में जिक्र किया है और बताया है कि 1 जून से लेकर 31 जुलाई के बीच में ये सारे जो इंटरनल प्रोसेस है, इंटरनल एग्जाम होते हैं, असाइनमेंट होते हैं, प्रोजेक्ट वर्क होते हैं इत्यादि को कंप्लीट कर लेना है। क्योंकि डीजीटी की तरफ से दूसरा सबसे बड़ा नोटिस है एग्जाम को लेकर कि एग्जाम कब होगा, कि आप लोगों का एग्जाम 16 जुलाई से लेकर 31 जुलाई के बीच में कराया जाएगा। 16 जुलाई से 31 जुलाई के बीच में अलग-अलग शेड्यूल के अनुसार एग्जाम होंगे। उसके लिए आपको टाइम टेबल आ जाएगा, टाइम टेबल के अकॉर्डिंग आपके एग्जाम होंगे, अलग-अलग ट्रेड के लिए अलग-अलग टाइम टेबल होंगे। लेकिन जो एग्जाम का ड्यूरेशन होगा एक 16 जुलाई से लेकर 31 जुलाई के बीच में आपका एग्जाम हो जाएंगे। इसी के बीच में आपको इंटरनल वर्क, प्रोजेक्ट वर्क या इंटरनल एग्जाम होते हैं या प्लेसमेंट ड्राइव करना, ये सारी चीजें कर लेना है। ये नोटिस डीजीटी की तरफ से बताया गया है। इसके बाद रिजल्ट की बात करें, जहां तक रिजल्ट डिक्लेरेशन की बात है तो 14 अगस्त 2020 तक रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। एग्जैक्ट जो डेट बताया गया 14 अगस्त 2020 को रिजल्ट जारी कर दिया गया है। कुल बात करते हैं इस नोटिस के बारे में, क्या इसी नोटिस पे जो डेट दिया गया इसी डेट पे एग्जाम हो सकते हैं? तो ये तो हम गारंटी नहीं दे सकते हैं, डीजीटी भी खुद गारंटी नहीं देता है, क्योंकि बहुत सारे सिचुएशन के अनुसार टाइम टेबल बहुत बार डीजीटी का चेंज होता है और आगे भी चेंज होने की चांसेस है। लेकिन इसे सीरियसली लेना होगा और क्योंकि ये अंतिम आ, समय है, मतलब अगस्त के बाद एग्जाम नहीं होती है, लगभग लगभग ये अंतिम पीरियड है, तो हो सकता है ये डेट ना चेंज हो। इसलिए आप लोग इसी डेट को लेकर काफी सतर्क रहें, तैयारी में लगे रहें। बहुत सारे माध्यम जिससे आप स्टडी कर सकते हैं, ऑनलाइन है, यूट्यूब है और जूम है, बहुत सारे कॉलेज ऑनलाइन के माध्यम से आपको पढ़ा रहे हैं, बहुत सारे बच्चे हैं जो सोशल मीडिया पर पढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। तो अगर आप ITI में पढ़ रहे हैं, स्टडी कर रहे हैं, तो जरूरी है कि आप जो थोड़ा बड़ा स्टडी बचा हो उसको कीजिए, सीरियसली कीजिए। और एक सबसे बड़ी सूचना है कि जो Online exam होने के चांसेस है कि नहीं है, तो इस बार Online exam होने के चांस 50% है, क्योंकि लॉकडाउन की वजह से सारा चीज ऑनलाइन मोड में काम किया जा रहा है और सरकार चाहेगी भी कि ऑनलाइन कर दे, क्योंकि ये दो साल से डीजीटी लगातार प्रयास कर रहा है कि Online exam लिया जाए, लेकिन प्राइवेट कॉलेज जो एसोसिएशन है उन लोगों ने बार बार Online exam लेने के खिलाफ है, मना कर दिया। इसकी वजह से डीजीटी नहीं ले पा रहा था, लेकिन कोर्ट का आदेश था कि एक साल इन लोगों को छूट दिया जाए और अगले बार से Online exam लिया जाए। और उस जो हाई कोर्ट का डेट था वो डेट कंप्लीट हो चुका है और हो सकता है डीजीटी Online exam ले, लेकिन इसे श्योर नहीं कर सकते। इसलिए आपको पढ़ना अनिवार्य है, क्योंकि Online exam में जब तक आप नहीं पढ़ेंगे अच्छे से, जब तक आप बेहतर प्रदर्शन नहीं कर सकते हैं। तो जरूरी है कि आप स्टडी पर फोकस करें, क्योंकि आने वाले दिनों में जब आप ITI करके बाहर निकलेंगे तो एक बहुत बड़ी वैकेंसी आएगी सरकारी जॉब को लेकर, बहुत सारी कंपनियों में वैकेंसी आई, क्योंकि लॉकडाउन के बाद आ, सारा मैन पावर को कम कर दिया गया है, रोक दिया गया है। जब प्रोडक्शन रेट को बढ़ाया जाएगा, एक दो साल बाद जब प्रोडक्शन रेट बढ़ेगा तो सरकारी गवर्नमेंट जॉब बहुत आएंगे। आप फेल रहेंगे, आपका डिग्री कंप्लीट नहीं रहेगा तो फिर आप एग्जाम का फॉर्म नहीं भर सकते। इसलिए जरूरी है कि सीरियस लीजिए, जिस भी ट्रेड से आप आसानी से अच्छे से पढ़ाई करके अच्छा नंबर लाइए। 60% से ज्यादा नंबर लाने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि 60% से कम नंबर रहेगा तो फिर आपको एग्जाम देना या किसी गवर्नमेंट जॉब में अप्लाई करना बेहद मुश्किल हो जाएगा। इसलिए अच्छा से सावधानी से स्टडी करना है, चैप्टर वाइज स्टडी कीजिए, जो इंपॉर्टेंट चैप्टर है अपने इंस्ट्रक्टर से, अपने कॉलेज के जो टीचर्स हैं, जो अनुदेशक है, उनसे बात करके सारा चीज डिस्कस कीजिए। और आपको कोई डाउट होगा कि क्या चीज नहीं पढ़ना चाहिए, कौन कौन से सेमेस्टर एग्जाम में कौन कौन से कहां से क्वेश्चन आने वाले हैं, उसके लिए आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। हो सकता है मैं इस पर वीडियो आपको बना दूं। तो चलिए आज के लिए बस इतना था। आ, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। एक सूचना और है कि अगर अभी तक आपने मेरा फेसबुक ग्रुप नहीं ज्वाइन किया है तो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए। इस फेसबुक ग्रुप में एक लाख नौ हजार मेंबर हो गए, जो कि आपस में डिस्कस करते हैं बहुत सारे जॉब से लेकर बहुत सारे करियर। इसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कीजिए और यहाँ से डायरेक्टली मेरा फेसबुक ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए आज के लिए बस इतना था। Thank you so much. फिर मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो और एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।